Pratham Tehelka News.
Canada के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो की पत्नी सोफी ट्रूडो को कोरोना वायरस हुआ है। गुरुवार को उनमें कोरोना के लक्षण पाए गए थे, लेकिन अब सामने आई रिपोर्ट में वो पॉजिटिव पाई गई हैं, जिसके बाद जस्टिन ट्रूडो को सेल्फ आइसोलेशन में रखा गया है। कनाडाई प्रधानमंत्री अब 14 दिन तक घर में ही रहेंगे और डॉक्टरों की निगरानी में ही काम करेंगे। शुक्रवार को कनाडा के प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से आधिकारिक बयान में इस बात की पुष्टि की गई है। बयान में कहा गया है कि प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ठीक हालत में हैं और उनमें कोरोना वायरस के कोई तरह के लक्षण नहीं हैं। सोफी ट्रूडो को भी अगले 14 दिन तक आइसोलेशन में रखा जाएगा और उनका ट्रीटमेंट जारी रहेगा। वहीं दूसरी ओर प्रधानमंत्री को उनसे अलग घर में ही निगरानी में रखा जाएगा। कनाडा में बढ़ते कोरोना वायरस के असर की वजह से बीते दिनों ही प्रधानमंत्री ने घर से काम करना शुरू कर दिया था। जस्टिन ट्रूडो लगातार अपने घर से ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी बैठकें ले रहे हैं। शुक्रवार को जस्टिन ट्रूडो देश को संबोधित करेंगे और कोरोना वायरस पर ताजा जानकारी देंगे। बता दें कि कोरोना वायरस के दुनिया में अब तक करीब डेढ़ लाख केस सामने आ चुके हैं। कनाडा में अब तक 138 पॉजिटिव केस सामने आए हैं, जिन्हें निगरानी में रखा जा रहा है। वहीं कोरोना वायरस की वजह से कनाडा में अभी तक एक ही मौत हुई है। ब्यूरो रिपोर्ट, Pratham Tehelka news.